असलाम लेकुम मैं नेम सेद राहीलमजवेर और वेलकुम वल उफ यू तो लमस्वेश्पीर गूर्प फॉफ कॉलेज़ेश तो चप्टर लेवन के हम टॉपिक स्टुडी कर रहे थे और हमने लाइट रिक्शन तक पढ़ लिया था आज कर जो टॉपिक है हमारा वह एक इनिशेट करता है रिबिसको एंजाइम के पास दो एक्टिफ सायटी तो बाइंड करने के लिए और एक कार्बन लाइग्जाट को करने के लिए और यह सब्याटन प्रोटीन है जमीन के का अब इस प्रॉसेस के तीन फेज हैं पहला फेज है करबन फिक्सेशन दूसरा है reduction और तीसरा है regeneration of carbon dioxide accepted जिसको बोलते हैं ribolose bisphosphate तो पहले process में carbon fixation में ribolose bisphosphate यानि के ये five carbon sugar है इसमें ketone group है और इसमें दो phosphate group पटाया जाएं इसके तीन molecules है अच्छा अब होता गया है कि एक molecular ribolose bisphosphate का एक molecular carbon dioxide का तो पांच carbon ribolose bisphosphate के एक carbon carbon dioxide का तो एक six carbon compound बनता है अब जो six carbon compound बनेगा वो unstable है वो break हो जाता है दो molecules में और हर molecule में तीन-तीन carbon होते हैं अब अगर इसे तरीके से तीन molecules हो ribolose bisphosphate के तीन molecules हो carbon dioxide के तो तीन six carbon molecules बनेंगे लेकिन वो तीनों चुक्के unstable होंगे वो break हो जाएंगे into six molecules of three carbon compounds तो हमारे पास three phospho glycerate के actually six molecules हासिल हो जाएंगे उसके बाद अब देखें जो carbon dioxide air में free थी हमने उसको fix कर दिया एक three carbon compound के अंदर इसलिए इसको carbon fixation क्याते हैं और Kelvin cycle के नतीजे में गुलू को ड्रेक्ट लिनी बनता हमेशा सबसे छोटा जो क्राइड है तीन कार्बन माला वह बनता है इसलिए इसको सी थ्री पाथवे भी बोलते हैं चुके इसका जो पहला compound stable compound बन रहा है उसमें तीन कार्बन फिक्सेशन है फिर रिडक्शन का प्रोसेस टार्ट होता है उसमें क्या होता है कि अब six molecules है थ्री फास्फो ग्लैसिरेट के अब अगर एक ATP एड़ हो इस थ्री फास्फो ग्लैसिरेट में तो इससे बन जाता है 13-bis-fasso-gläsिरेट के छे मॉलिक्यूल्स के अंदर छे मॉलिक्यूल्स NADPH के एड़ हो जाएगा तागर उसको रिडियूस किया सके तो छे एड़ होंगे तो रिडक्शन के बाद छे मॉलिक्यूल्स बन जाएंगे ग्लेस्रेल्टी हाइड 3-phosphate के तो ये phase 2 complete हो जाएगा अब छे मॉलिक्यूल्स है जी 3-P के उसमें से एक मॉलिक्यूल निकल जाता है और वो आगे चला जाएगा और उसको शुकर सेंसिस में सुक्रोज बनाने में गुलुकोज वाला जो मॉलिक्यूल है राइबोलोस बिस फॉसफेट उसको रीजनरेट करना है तो बुक ने लिखा है कि 5 मॉलिक्यूल्स ऑफ 3-carbon G3-P are converted into 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ 5-carbon राइबोलोस फॉसफेट तो एक यहां पर मॉलिक्यूल बनता है जिसको बोलते है राइबोलोस पांच G3-P के मॉलिक्यूल्स से 3-carbon RABOLOS फॉसफेट के मॉलिक्यूल्स ऑभी प्रासस कम्पलीट नहीं हुआ अब अगर एक मॉलिक्यूल्स ऑफॉसफेट के और आपने इसको कनवर्ट किया जाए ribolos बिस फॉसफेट के मॉलिक्यूल्स में तो एक ATP चाहिए अगर दो मॉल बन जाएगा तो इस तरीके से ये प्रोसेस चलता है जिसको डार्क डेक्शन जा कैल्विन साइकल कहते हैं जिसके नतीजे में शूगर मॉलक्यूल सेंटसाइज होता है तो मुझे यकीन है कि आपको ये टॉपिक समझ आए होंगे अगर नहीं समझ आए तो जुरूर कमर्स लेक्शन में पूछ सकते हैं इंशालला आप से नेक्स लेक्शन और अलाकात हो कि अपना खार रखेगा अपने